आज का जो विषय है जिसके बारे में हम बात करेंगे, वास्तु के बारे में बात करने जा रहे हैं। अब कितने क्लाइंट्स होते हैं, वो बोलते हैं, शाइना जी, हमने ना तीन प्लॉट सिलेक्ट करे हैं, अब आप देख लो कि हम लोग कौन सा प्लॉट सिलेक्ट करें मतलब किस घर में जाएँ, जो आप बोलोगे वो हम करेंगे। उस दिन मैं एक वास्तु विजिट के लिए गई थी तो उसमें से दो में से एक जो था, मैं उनके द्वार के अंदर एंटर करी ही नहीं। इसका रीजन क्या है? इसका रीजन ये है कि उनका जो द्वार था वो साउथ वेस्ट का द्वार है। अब सबसे पहली चीज ये है कि वास्तुशास्त्र में जो सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है वो है आपका घर का मुख्य द्वार, क्योंकि वो डिसाइड करता है इस घर को क्या-क्या चीजें मिलने वाली है या क्या-क्या चीजें नहीं मिलने वाली, क्या चीजें अनहोनी हो सकती है, वो हर चीज डिसाइड करता है आपका घर का मुख्य द्वार। अब कितने लोग बोलते हैं कि मुख्य द्वार कौन-कौन से अच्छे पद हैं। जीरो डिग्री पे आपका नॉर्थ होता है, हालाँकि जो जीरो डिग्री भी है वो भी ठीक है, वो भी एक इंसान को प्रॉपर्टियाँ वगैरह, प्रॉपर्टी का सुख काफी देता है, भंडारे भरती है। लेकिन जो टॉप एंड टॉप चीज है, जो जीरो डिग्री जैसे आ गया नॉर्थ, जीरो डिग्री के लेफ्ट साइड के जो दो पद होते हैं, है ना, वो कहीं ना कहीं बेहतरीन जिसको बोलते हैं, वो कुबेर का आप मान लो, कुबेर का एक तरह का आपके पास आशीर्वाद आपको मिल गया। 345 डिग्री, 355 डिग्री बिल्कुल टॉप एंड टॉप चीज है, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं, ये सबसे बेस्ट एंड बेस्ट द्वार है। अब आते हैं हम लोग ईस्ट का द्वार। हर ईस्ट का द्वार अच्छा नहीं होता, ये लोगों की मिसकंसेप्शन है कि पूर्व का द्वार है तो वो तो बिल्कुल एकदम भंडारे भर देगा, एकदम समाज से जोड़ देगा, एक अच्छा ऊँचा नाम दे देगा, ऐसा नहीं होता। जो 90 डिग्री की, जो 90 डिग्री पे आता है ना, इस 90 डिग्री से जो लेफ्ट साइड पे दो पद है वो ठीक है, जो ठीक नहीं है एक्चुअली वो बहुत अच्छे हैं, वो आपको कहीं ना कहीं सक्सेस देते हैं, वो आपको समाज से जोड़ते हैं और समाज से आपको फायदा मिलता है, वो वो वाले पद है। जो बाकी के जो द्वार है ईस्ट के, वो आपको कमिटमेंट फेलियर देंगे, कहते हैं ना लोग मुकर जाएँगे एकदम, कमिटमेंट करी मुकर गए, शादियाँ नहीं चल पाती कितनी बार, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स भी हो जाते हैं, क्योंकि अगर कमिटमेंट फेलियर है, हस्बैंड वाइफ रह रहा है, तो इसका मतलब हस्बैंड कमिटेड नहीं है वाइफ से और वाइफ कमिटेड नहीं है हस्बैंड से, साफ सी बात है। काम में कोई बोला कि अच्छा आप इतनी मशीनें ले लो, ये ले लो, वो ले लो, पलट गया। अब आते हैं हम लोग वेस्ट का द्वार। वेस्ट हो गया 270 डिग्री। अब 270 डिग्री के जो लेफ्ट के दो पद हैं वो कहीं ना कहीं एकदम वर्ल्ड टॉप क्लास है। मतलब ये आपको मैं कुछ कुछ द्वार बता रही हूं जो बिल्कुल एकदम परफेक्ट है। फिर आते हैं हम लोग साउथ पे। साउथ का 180 डिग्री पे साउथ आता है, यम का स्थान है, उसके जो लेफ्ट के दो पद है, मतलब वो कहीं ना कहीं एकदम बढ़िया है, जो आपको काम ही काम देंगे, समाज में नाम देंगे, लोग आप कहते हैं ना, लोग आपसे आपको जानेंगे, आपके काम से आपको जानेंगे, आपको फेम देता है वो द्वार।
लेकिन अब अगर ये द्वार हमारे नहीं है तो क्या है? वो कहीं ना कहीं फिर प्रॉब्लम है। कभी कोई प्रॉब्लम आएगी, कभी कोई प्रॉब्लम आएगी। तो इसलिए आपको बोलती हूँ, जो जो मैं एंट्रेंसेस के, जो जो द्वार के बारे में SHAEINA SETH चैनल पे भी बताती हूँ, उस चीज को आपको देखना चाहिए, क्योंकि कई बार लोगों की पत्नियाँ बहुत अच्छी होती हैं, लेकिन जिस लिहाज से कहते हैं ना उनको आगे तरक्की मिलनी चाहिए, तरक्की तो बड़ी दूर की बात है, खाने के वांदे होते हुए मैंने देखे हैं। अब दूसरी चीज क्या है, आपका घर का ब्रह्मस्थान। आपको ये देखना है आपके ब्रह्मस्थान पे कोई टॉयलेट, कोई किचन, अग्नि तो नहीं जल रही। कितने घर मैंने देखे हैं, यहाँ पर भी नई नई बिल्डिंगें बनी हैं, बीच में टॉयलेट है, ले कमाल है, वो बिल्कुल टोटल खराब है। और अगर आपके पास इतना बड़ा फ्लैट है जिसमें पाँच आपके बाथरूम है, तो कोई इतनी आफत होना पड़ी हुई है कि बीच वाला ही आपने करनी है। आप बुरा मत मानना, अपना समझ के कह रही हूँ, क्योंकि आपको मैंने पीछे की वीडियो में भी बताया था, जो जितनी एनर्जीज निकलती हैं, जैसे विवस्वान की एनर्जी ऊर्जा निकलती है जिसमें साउथ आता है, साउथ ऑफ साउथ ईस्ट आता है, साउथ ईस्ट आता है, जो कहीं ना कहीं आपको काम देता है, आपका काम बनाता है, आपको पैसा देता है, पैसा टिकता है आपको कंसीविंग में, मतलब ऐसे करके तो आपका साउथ ईस्ट कंसीविंग के लिए भी साउथ ईस्ट बहुत अच्छा होना चाहिए। आपको आर्य समाज से कहीं ना कहीं जोड़ता है, आप समझे। जो आपका बुधर है वो भंडारे भरता है, आपको मौके देता है, एक से बढ़कर एक अपॉर्चुनिटीज देता है, मौके देता है, बल्क ऑर्डर्स देता है, वो तो सब आ रहा है बुधर में। ये जो चीजें हैं, ये छोटी छोटी चीजें होती है। तो अगर कोई भी व्यवस्था आपकी है कि वहाँ पर जो बीच का जो टॉयलेट है उसकी पॉट सीट हटा के उसको गंगा जल और गौमूत्र से 43 डेज तक छिड़काव करके, कहते हैं ना, मैंने आपको पीछे भी बताया था, सरसों का तेल, चीनी, आ, क्या कहते हैं, गंगा जल और मिट्टी, उससे सफाई करना शुरू कर दो आपका ब्रह्मस्थान का एरिया। और वहीं पर बैठकर मैं कहती हवन करना शुरू करो। पीछे मैंने आपको हवन बताया था, गाय को अपना देसी कपूर घी डालकर अग्नि जला दी। उसके बाद आपने रबड़ी में एक क्या कहते हैं जो घी की बाती होती है वो चम्मच में जैसे रबड़ी, रबड़ी के ऊपर जलता हुआ घी का दीपक, ओम रीम वास्तु पुरुषाय नमः, ओम रीम वास्तु पुरुषाय नमः, ऐसा। अब कितने बच्चे लोग हैं, कितने लोग हैं जिनको डिप्रेशन सा हो रहा है। डिप्रेशन, पहली बात तो आप ये चेक करो कि आपका जो कमरा है आपको लग रहा है वो वेस्ट में है, वो अगर आपका कमरा वेस्ट ऑफ नॉर्थ वेस्ट, इसका मतलब जो वेस्ट ऑफ वेस्ट और नॉर्थ वेस्ट का बीच का स्थान है वो आता है वेस्ट ऑफ नॉर्थ वेस्ट। आपका अगर बेड वहाँ पर होगा, आप लिख के ले लो, शराब, ड्रग्स, नींद की गोलियाँ, डिप्रेशन की गोलियाँ, हमेशा रोना रोना, हमेशा थकावट फील होना, आप इसका मतलब वेस्ट ऑफ नॉर्थ वेस्ट में कहीं ना कहीं सो रहे हो। अगर आपको हमेशा उदासी सी लगता है, आप उठते हो तो भी उदास हो, सोने जाते हो तो भी उदास हो, पूरा दिन उदास हो, ऑफ़ कोर्स जो पत्री की चीज़ें अगर दूसरा भाव, पहला भाव, छठा, आठवां भाव संबंध बना रहा है, वो तो डेफिनेट वाली बात है, वो डिप्रेशन कहीं ना कहीं देगा। लेकिन अगर पत्री में ये कोई कॉम्बिनेशन नहीं है जिसकी दशा भी चल रही है, और अगर फिर भी ऐसा महसूस हो रहा है तो आप एक बार चेक करो, आपको हो सकता है लग रहा हो कि आप वेस्ट में सो रहे हो, और लेकिन जो एक्चुअल आपकी बेड की पोजिशनिंग है, वो वेस्ट ऑफ़ नॉर्थ वेस्ट में हो। तो ये चीज़ आपने एक बार ध्यान दे देनी है। अब इसके साथ साथ एक और चीज़ ध्यान आ गई, जो नॉर्थ वेस्ट है वो चंद्रमा का स्थान है। चंद्रमा हमको क्या करता है? सपोर्ट देता है। हमको इस ब्रह्मांड का सपोर्ट चाहिए। उस सपोर्ट के लिए हम लोग क्या करेंगे? सफ़ेद कलर के कपड़े में दो किलो दो किलो आप चावल अपनी मदर से ले लो, है ना? अगर कोई भी रीजन की वजह से आपकी मदर आउट है या कहीं पर है या अभी आप नहीं ले सकते उनसे, तो खुद ही दो किलो के दो किलो चावल और कुछ चांदी के सिक्के इसको आप अपने नॉर्थ वेस्ट में कहीं ना कहीं स्थापित कर दो। आप देखोगे जो लोगों के साथ भी आपका एक इमोशनल आदान प्रदान नहीं होता, या आप एकदम इम्पल्सिव होकर कोई भी डिसीज़न ले लेते हो, है ना, कि चलो चलो इतना माल उठा लेती हूँ बिक जाएगा, लेकिन उसकी अगर कोई डिमांड ही नहीं है मतलब मार्केट में, तो इतना माल इकट्ठा करके करोगे क्या? इसका मतलब आपका जो पैसा था वो सारा का सारा वेस्ट में चला गया, क्योंकि आपने एकदम माइंडफुली उस पर काम नहीं किया। तो ये क्या करता है, ये नॉर्थ वेस्ट ये भी करवाता है। अगली चीज जो मैंने कितनी बार बोला है, फिर ये क्वेश्चन आ रहा था कि शहना जी हम लोग अपनी जो तिजोरी है वो कहाँ रखें? आपकी तिजोरी होनी चाहिए वेस्ट ऑफ साउथ वेस्ट में, और उसके अंदर वेस्ट ऑफ साउथ वेस्ट इसलिए बोला, वहाँ पर जो भी चीज पड़ी होगी ना वो मल्टीप्लाई करती है उस चीज को। जैसे अगर बच्चा भी पढ़ाई नहीं कर रहा तो उधर ना किताबें रख दो, उसको ज्यादा ज्यादा होगा, उसका ध्यान ही उधर उधर जाएगा। अगर उधर पैसा पड़ा होएगा, तिजोरी क्यों बोली कि वो मल्टीप्लाई, आपका जो बरकत है वो मल्टीप्लाई हो। लेकिन अब क्या हो गया, तिजोरियों में पैसा पूसा होता नहीं, क्योंकि सारा तो एफडी करा देते हो आप लोग, या एटीएम कार्ड आप यूज करते हो, तो घर पे कोई कैश रखते नहीं। अब अगर आप, पहली बात तो वेस्ट ऑफ साउथ वेस्ट में थोड़ा बहुत कैश आपने रखना ही रखना है, पहली चीज ये। दूसरी चीज आपको एक बात बताती हूँ, वहाँ पर थोड़े से बादाम और छुआरे अपने तिजोरी में कहीं ना कहीं आप रख दो। आज मैंने ये कोशिश करी है कुछ कुछ क्वेश्चंस लेने की और उसको आंसर करने की। आप जिस चीज पे आपको चाहिए कि हम बात करें, हम उस पे बात करेंगे, ठीक है जी। चैनल को सब्सक्राइब करो, मेरा दिल अपने दिल से जोड़ लो, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, इसलिए करो सबकी जिंदगी ठा हो जाए। ओके then, bye bye, नमस्कार।